तो देखिए मैं यहाँ पे बना रही हूँ गाजर का हलवा और किस लिए मैं ये सब बना रही हूँ वो आप लोग को आगे ब्लॉग में देखने को मिलेगा। यहाँ पे बाबू है मेरा, बोल रहा है मम्मी जल्दी जल्दी बनाओ, तो मैं यहाँ पे बना रही थी। हेलो दोस्तों, kumum angel vlogs में आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। यहाँ पे मैं बनाना स्टार्ट कर दी हूँ। कुकर में मैं कुछ अलग चीज़ बना रही हूँ और दोपहर का टाइम हो रहा है, आप लोगों को भी दिखाती हूँ बैक कैमरा से। देखिए दोपहर का टाइम हो रहा है और हमारे घर कोई आए हुए हैं। कौन आए हुए हैं वो भी मैं आप लोगों को आगे दिखाऊंगी। आप लोग बस मेरे ब्लॉग में बने रहिएगा। यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ गाजर का हलवा। देखिए कितना टेस्टी टेस्टी स्वाद आ रहा था, बहुत अच्छा उसका सुगंध आ रहा था। और फिर मैं बनाने के बाद यहाँ पे बैठ गई गैलरी में, क्योंकि मैं आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। दिल थाम करके बैठिएगा, आप लोग को भी मैं दिखाती हूँ। बाबू यहाँ पे बैठा है अपने चाचा के गोद में, वो भी बोल रहा था जाने के लिए। यहाँ पे है हमारे नाना जी, जो हैं हमारे आ, मम्मी के आ, पापा, जो यहाँ पे आए हुए हैं। आप लोग बहुत सारे वीडियो में देखे हैं। तो फिर मैं आप लोगों को दिखाती हूँ। यहाँ पे ये खाना खा रहे थे और मैंने उनका थोड़ा सा वीडियो बना लिया है, आप लोगों को दिखा देना। यहाँ पे खाना खा रहे थे और कुछ बातें कर रहे थे आपस में लोग। और ये है बाबू के पापा का खाना, तो बोले थोड़ा सा देना मुझे, तो मैं उन्हें थोड़ा सा खाना दी। और ये है हलवा मेरा, इसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स मतलब नहीं डाले हैं, मैंने नहीं था तो, तो आप लोग गलत मत सोचिएगा, मैं कई तरह का बनाती हूँ।
तो देखिए शाम हो गया है और मैं अब जा रही हूँ खाना खाने, क्योंकि सभी लोग खाना खा लिए हैं, मैं ही बस बाकी हूँ। तो मैं लगी नहाने, इसलिए मुझे थोड़ा टाइम लग गया और कपड़ा भी धोना था मुझे। तो यहाँ पे देखिए मेरा खाना है, ये रोटी दूध, इसे मैं दूध में ही रोटी तोड़ करके डाल देती हूँ और हल्का सा आँच करके रख देती हूँ। जब खौल जाता है तब चीनी उनी डाल करके फिर मैं खाती हूँ। ऐसे ऐसे दूध रोटी में खाती हूँ। देखिए इसमें से बाबू और मम्मी खा करके अभी गए हैं दोनों लोग, और मैं जा रही हूँ अब खाने। और नाना जी चले गए हैं, नाना जी चले गए हैं अभी, मतलब एक घंटा हुआ उनको गए हुए और चले गए हैं। पता नहीं मैं उनका वीडियो बनाई हूँ कि नहीं बनाई हूँ। तो मैं खाना बना रही थी और बाबू के पापा का फ़ोन चार्ज नहीं था और मेरा फ़ोन था मेरे पास में, वहाँ पे जो थोड़ा हल्का फुल्का जो शूट कर रही थी मैं वहाँ पे थी, और मुझे लगा कि मैं बाद में उनका वीडियो बना लूँगी <laughs> लेकिन नहीं बन पाया। तो आप लोग देखे ही हैं, अब फिर दोबारा आएंगे तो मैं आप लोगों को दिखा दूँगी। वैसे में मैंने शॉर्ट वीडियो बनाया है, तो आप लोग देखिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा आप लोग शेयर करिएगा और सपोर्ट करिएगा, ठीक है।
मैं धीमा इसलिए बोल रही हूँ क्योंकि मेरा थोड़ा तबीयत उतना सही नहीं है, इसलिए मुझे धीमा आवाज़ आ रहा होगा। तो मिलती हूँ अभी खाना खाने के बाद, ठीक है? तो बाय बाय। दोस्तों मैं खाना खा ली और अब मैं जा रही हूँ शाम के समय का खाना का तैयारी करने। खाना में क्या बनेगा आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में देखने को मिलेगा। आप लोग मेरे ब्लॉग में बने रहिएगा, फिर आप लोगों को पता चलेगा, ठीक है? तो सोच रहे हैं इस ब्लॉग के यहीं पे एंड कर दूँ ताकि आप लोगों से फिर मैं एक नया ब्लॉग दिखा सकूँ। तो मिलती है आप लोगों से फिर नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।